हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप सब एक्जामिनेशन हो गया आंसर की का वेट होगा आंसर की बहुत सारे आप ही गये हैं और मैंने कोस्तिस किया है कि गलत ना हो बट तब भी दो इससे तीन क्विश्चिन आगे पीछे हो सकता है यह इसकी गारेंटी नहीं दो से तीन क्विश्चिन का पे असर हो सकता है चले एक है कोसिस की गई कि जितना एकुरेट ही आपको आंसर दिया जाए इसलिए थोड़ा सा लेट हो रहा था बहुत सारे करेंट के क्विश्चिन में भी कन्फ्यूजन हो रहा था तो उन सब को करते हुए हम लोगों ने आंसर तयार किया है एक एक करके देख लेते हैं पहला सवाल अच्छा यह आपने यहां पर देख लिया होगा यह यह जो है वो डी बुकलेट है चले करके स्टार्ट करते हैं आप उसके कोडिंग मिला लीजेगा सबसे पहले पच्ची कारी जिसको पिट बोलते जा रहा हूं आप लोग मिलाते चले जाए उसके बाद किस मुगल सासक ने चेतर काड़ी के लिए कार खाने बनवाये थे आंसर होगा जहागीर दूसरा हो गया तीसरा बंगाल में डायार की सिस्टम यानि दूई साशन परणाली जो है वो किसने स्टार्ट किया था इसका है रॉबर्ट क्लाइब अच्छा इसको इस तरह से भी हम लोग कर ले तो बहतर होगा यह बहतर होगा कि इंग्लिस में आप करिए मैं हिंदी में बोल देता हूं फूर्थ जो है इंग्लिस वाले भी का हो जाएगा और हिंदी वाले का भी होगा सिकागो वाला जो इसके अलावा स्वराज पार्टी का गठन 1923 में किसने किया था सी आरदास और मोतिलाल नहरू फिर छे नंबर है कि नील दरपन जिसमें इंडिगो की खेती की बात की गई थी इसको लेकर किसानों के दमन का चितरन किया गया था वो रचना यानि नील दरपन के रचनाकार कि बांडिवास की जो लड़ाई हुई थी यानि 1760 में परसीद बांडिवास के युद अंग्रेजों दोरा किसके खिलाफ लड़ा गया था तो फ्रांसिसी थे यानि फ्रेंच थे जिनके खिलाफ लड़ा गया था वी चौदा फॉल्लॉईं यानि निमलिकित में से किस अध नित्रित्व में हुआ था कहां हुआ था कि शिद्र में कच्छ सी भूम विस्टन घाट सतारा और यह ऑप्शन तो है है तो इसका आज़र हो जाएगा बी नित्रित्व किस ने किया था तो यह बताने की जरूत नहीं है कि आंसा से होगा सी यानि कुमर सिंग उसके बाद 11 चमपारन में इंडिगो यह नील के खेती कि एक किसानों की दसा की और गांधी जी का ध्यान किस ने आकरशित किया राजकुमार सुकल सब जानते होंगे प्राशीन महा जनपद मगध की प्रथम राजधानी कौन थी तो राजधानी गरी वज़र थी जिसको राजगीर कहा जाता है आप्शन नहीं होने के कारण यह आप्शन यहाँ पे होगा तो पहला यह आप्शन हम लोगों को मिला स्वामी सहजानन किस से संबंदे थे तो स्वामी सहजानन जो थे वो बिहार में किसान आंदोलन से संबंदे थे 14 नमबर में confusion हुआ है कुछ अस्ट्रेंट को निम्नलिखित में से कौन सा भारत में गांधी जी का पहला सत्यागरह आंदोलन था जिसमें उन्होंने सविने अवग्या आंदोलन का प्रयोग किया यहाँ पर वर्ड आपने कुछ लोगों ने शायद मेरे पास पता चला है गलती हुई है उसमें एक ये है कि फ़र्ष्ट सत्यागरह तो यूज किया ही गया है यहनि पहला सत्यागरह आंदोलन था जिसमें सविने अवग्या आंदोलन का प्रयोग किया था तो इसका आंसर चमपारन होगा सविने अवग्या आंदोलन को 1930 से जोडने की जरूत नहीं है बलकि इस वर्ड का जो मेन मतलब है उससे आप रिलेट करके देखिएगा तो आपको आंसर निकल जाएगा उसके बाद वी चौद फॉलोईंग यानि हरपपा साइट्स के बारे हम बात की जा रही है यानि हरपपा के किस नगड में जूते हुए खेत मिले है तो इसका आंसर सीधा है काली बंगा त्री रतन त्री रतन का जो कॉंसेप्ट है अचा यहाँ पे गरबढ हुई है यहाँ पे जिन्होंने भी हिंदी में किया है उनको केंफियूजन हो गया है त्री रतन की बात की गई है लेकिन इन्होंने एक्जामपल दे दिया है राइट नॉलेज, राइट फेथ राइट एक्षम यानि सम्यक ज्यान, सम्यक स्रद्धा और सम्यक चरित्र की बात की गई है तो यह जो है बाध हम से रिलेटेड है यह ध्यान लगना, यह आप्शन नहीं होगा बुद्धिज्म से रिलेटेड है सत्रा चौथी बाध संगती किसके काल में कश्मीर में हुई थी तो कनिस्क इसका अंसर होगा फिर अठाड़ा निम्न लिकित में से किस भारती दर्शन, इनिन फिलोसफी की बात की जा रही जहाँ एटम की बात की गई है सांख और वैसे सिक युगम दर्शन है लेकिन एटम की बात जो है वो वैसे सिक ने किया है 19. किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त और लॉख बलड एन आईरन सिंपल है बलबन के द्वारा किया गया था किस मद्धिकालिन सासक ने समराज मद्धिकालिन भारती संमराज व्यापक अस्तर पर अस्तानिय सुसासन के लिए जाना जाता है सेल्फ गौजर्मेंट के लिए जाना जाता है इस चोल का जाना जाता है उसके बाद 13. जो मेजर पोर्ट है यानि 13. प्रधान बंदरगाः किस राज्य में अस्थापित किया जाना है तो आंसर होगा महरास्ट्रा लोड कम करने के लिए उसके बाद किस राज्य में सबसे अधिक सौर उर्जा का उत्पादन होता है करनाटक टॉप पे है जहां सौर उर्जा का सबसे अधिक उत्पादन होता है रूफ टॉप में भी वो टॉप पे है खनीज और जिलेक में कौन सा करेक्ली मैच्ट है तो लाइम स्टोन कैमूर ये करेक्ली मैच्ट है उसके बाद यहाँ पे पूछा गया है इंडस्ट्री और प्लेस दिया गया है कौन सही तरीके से मैच नहीं है तो इसमें जो वैगेन एंजिनरिंग की बाद की गई है भागलकुड में ये टोटली गलत है तो ये क्लिर दिख रहा है गलत है उसके बाद पीड मॉंट स्वेप की बाद की गई है यानि पीड मॉंट स्वेप मिट्टी कहां पाई जाती है इसका आंसर होगा विस्ट चमपारण अगला कि यहाँ पे यह किया गया है कि आपको पेर खोजना है उस administrative division का बिहार के जहाँ पे गंगा नदी नहीं बहती है तो इसमें एक ही पेर है वो है दर्भंगा और मुंगेर का जहाँ पे गंगा नदी नहीं बहती है अधरवाई सब जगा गंगा नदी टच कर जाती है अब tribe और जिले नहीं कौन सा tribe कि इस जिले से संबंदित नहीं है उसको खोजना है तो इसका आंसर होगा मुंडा जमुई उसके बाद अगला सवाल है कि बिहार राज के कुल भवालिक छेत्र की तुलना में समस्त वन छेत्र का परतीसत क्या है इसका आंसर होगा 6.87 भी 6.87 होगा फिर which of the following district is having the only national park of बिहार यानि बिहार के किस जिले में एक मात राश्ट्रिय उद्यान है तो इसका है बाल में के आपको पता है पश्मी चम्पारन 30. भगॉलिक छेत्र की द्रिष्टी से जापान का सबसे बड़ा आइसलैंड यानि द्यूप जो है वो कौन सा है उसका नाम है होन्सू ये चारों उसके द्यूप है इन्ही चारों पे पूरा जापान है उसमें होन्सू सबसे बड़ा है ग्रीन लैंड जो है वो किस देश की टेटरी है इस देश के अधिकार्ड में आता है तो इसका आंसर होगा ए डेन्मार्क तो इसका आंसर अब हो जाएगा बदल गया है डाटा यूनाइटेट किंग्डम दोहजर अठारा के कॉर्डिंग यूके जो होगा वो आंसर होगा 33 निम्न देश में से किस देश में 2019 में सालाना सबसे अधिक सोने का उत्पादन हुआ तो चाइना टॉप पर है जितना सर्च हुआ इससे पता चला कि चाइना जो है वो टॉप पर है अंसर थोड़ा वैरी कर रहा है बट यूएसे फोर्थ पोजिशन पे है चाइना अभी ट जॉप पे है डाटा के कोर्डिक longing 2019 के डाटा की बात की जा रही है तो चाइना नम्बर वन पे है 34. निम्न मेंसे किस महादीप में सबसे अधिक देश है तो ये सब जानते हैं आप लोगे अफ्रीका में सबसे अधिक देश है उसके बाद 35. 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत के किस राजे में आधिबासियों की आवादी का प्रतीसत उसकी कुल आवादी के तुलना में अधिक है तो इसका आंसर हो जाएगा मीजुरम 36. कौफी उत्पादन के लिए कौन सा चेतर करनाटक में नहीं है चिक मंगलूर, कुर्ग, बाबा बुदन और पुलनेज तो पुलनेज नहीं है ये तीनो उसके लिए जाना जाता है 37. भागालिक शेतर की दिस्टी से भारत के निम्द जिले में से कौन सा जिला सबसे बड़ा है तो भागालिक दिस्टी से पूछा है सबसे लार्जेस्ट जिला तो वो होगा यहाँ पे 27 नंबर का जो सवाल है इसमें confusion एक है confusion है मेरे हिसाब से यह होना चाहिए यह दोनों कहीने कहीं कटेगा यह दोनों कटेगा क्योंकि सुपाल का कहीं भी उड़ाओं को लेकर कहीं कोई डिलेसर नजर नहीं आ रहा है तो इस हिसाब से E होना चाहिए देखते हैं वही कहा दो या तीन सवाल में आगे फीछे हो सकता है BPC क्या मानती है कुछ नहीं कह सकते तो अभी हम लोग कितने पे थें 37 पे थें Asia हो गया तो यहाँ पे हो गया सबसे अधिक जो continent है वो है सबसे किस कॉंटिन में सबसे अधिक देश है तो अफ्रीका हो गया उसके बाद highest percentage of tribal population in its total population तो इसका अंसर हो जाएगा मीजोरम अचा यहाँ पे हो गया था ना पुलनेज हो गया था 37 37 में क्या है कि कौन सा district जो है वो area wise इन चारों में सबसे बड़ा है तो उसका नाम है कच कच area wise इन चारों से बड़ा है उसके बाद 38 है 38 में यह कहा गया है कि इंडिया का वो कौन सा state है यानि भारत के किस राज़ में वन जीब अभ्यारन सबसे अधिक संख्या में है तो इसका है मद परदेश clear है which are the falling river follow in Bihar is a north falling river यानि उत्तर की ओर बहने वाली question बिहार में परवाहित होने वाली निम्द नदियों में से उत्तर की ओर परवाहित होने वाली कौन सी नदि है तो option होगा E क्योंकि इन में से कोई भी वो नदि नहीं है जो उत्तर की तरब बहती है सोन बहती है बट यहाँ पे दिया हुआ नहीं है अटल सुरंग के बारे में सवाल पूछा गया है है केरेंट का लेकिन डिटेल के अंदर सवाल है अटल सुरंग क्रॉस यानि निम्न हिमाले परवस्रेनियों में से किस परवस्रेनी को अटल टनल पार करती है तो इसका आंसर होगा इस्टर्न पीर पंजाल टनल उसके बाद आगे यहाँ पर रूल आफ लौ का मतलब क्या होता है रूल आफ लौ का मतलब होता है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक नियायत अंतर कुश्यन देखने में बड़ा है आंसर बिलकुल हलका है उसके बाद अगला सवाल है कि 29 पंचायती राज संस्थाओं को 29 कारियों की सुची किस अनुछेद के तहट दी गई है तो इसका आंसर हो जाएगा आर्टिकल 243 जी के तहट दिया गया है नागडिक्ता संसोधन कानून कब पारित किया गया डारेक्ट फैक्ट कुशा गया इसलिए मैं बोलता भी रहता था कि डेट कुछ याद रखा किजी 11 दिसंबर 2019 अगला है कि तेहतर में संविधान संसोधन की वैधानिक सुरुवात किस संविधान संसोधन बिल से हुई यानि कब से उसको स्टार्ट किया गया था तो इसका अंसर हो जाएगा 64th constitutional amendment बिल से हिवस की सुरुवात की गई थी पास नहीं हो पारा था वो बात अलग है अगला सवाल है कि 1632 में बिहार के पटना सहर में कौन सी कंपनी ने अपना फैक्टरिय स्थापित किया तो Dutch East India Company ने अपना फैक्टरिय स्थापित किया था निमलिखित में से कौन सा वी केंदरी करन का वैसिस्ट नहीं है मतलब वी केंदरी करन का दी सेंट्रलाइजिसन का करेक्टरिस्टिक नहीं है तो मेरे हिसाब से C होना चाहिए थोड़ा सा यहाँ पर confusion है BPAC आंसर बदल सकती है वैसे C होना चाहिए 47 बिटिस आसनकाल में समविधान के विकास में कौन सा कानून एतिहासिक नहीं है मतलब ये सारा तो काफी famous है तो D जो है वो इतना famous नहीं है तो उस हिसाब से यानि एतिहासिक की बात की गई है तो उस हिसाब से ये D आंसर होगा हाली में संसद की नई इमारत के निर्मान की बोली किस ने जीती current है नोर्स में था भी Tata ने जीता है Tata Project Limited ने विच आर्टिकल यानि समविधान के किस अनुशेद में election commission की निर्वाशन आयोग की बात की गई आर्टिकल 324 एकदम simple सवाल पूछा गया है वर्तमान में राष्टियम महिला आयोग की प्रमुक हेड कौन है उनका नाम है रेखा शर्मा जो हेड है 51 51 क्या कहता है 51 का question है कि भारत में और्द्योगी छेतर की उपलब्धी को मापने के लिए निमलिखित में से कौन सी संस था और्द्योगी कुथपादन के सूचकांग को जाड़ी करती है तो इसका आंसर हो जाएगा C उसके बाद according to यानि विफसाय करने की सरलता के नाम पे एन दूइंग बिजनेस रिपोर्ट 2020 के नुसार भारत ने अपने करम को सुधार लिया है पहले वो पहले 77 पे था अब सुधार के 63 पे आ गया है भारत के केंदरिये बजट में संस्थागत क्रिसी साख बढ़ाने के लिए ठीक है पंद्रह लाग करोर सी ऑप्शन होगा पी एम कुसुम योजना पी एम कुसुम योजना क्या है तो इसका डिलेशन है डी से यानि किसानों को डीजल और किरोसीन के निर्भरता को समाप्ट कर पंपिंग सेट देना जो सोलर एनरजी से चले अगला सवाल 55 निम्ड में से भारत का कौन सा व्यपसाइक बैंक विस्व के सिर्ष सौ बैंकों में सामिल हुआ है तो अपना SBI है सौ बैंकों में सामिल हुआ है Government of India Announce किया है निर्भीक New Scheme निर्भीक के नाम से घोसित किया है अर्थविवस्था में से कौन सा चेतर इस योजना से लावानबित होगा तो यह जो है वो एक्सपोर्ट का एडिया है जो लावानबित होगा बिहार सरकार ने 1 अपरल 2019 से सादनिक वित्तिये परबंधन परणाली शुरू की है अब यह जो सादनिक वित्तिये परबंधन परणाली है वो राज में समस्त वित्तिये करिया काड़े कलापों को ऑनलाइन और कागच रहित बनाएगा तो आप्शन ए इसका आंसर होगा 57 का आंसर ए हो जाएगा क्रिशी कर्मन परुसकार दो जरबड़ी 2020 को भारा सरकार ने बिहार को क्रिशी कर्मन परुसकार दिया किसके लिए तो प्रोड़क्शन एन प्रोड़क्शन एन प्रोड़किविटी ओफ मेंज एन विट के लिए यानि मक्के और ग्यहों के उत्पादन के लिए अगला है सतत जीविको पारजन योजना यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है सतत जीविको पारजन योजना को लेकर यानि बिहार सरकार ने अगस 2018 में एक नई योजना सतत जीविको पारजन योजना शुरू की है इसका उद्देश से क्या है कहिना मेरे हिसाब से की भी बात की गई है self help group की भी कहीं नहीं कहीं बात की गई है तो इसको लेके धोरा सा confusion है कि B, C अगर दोनों होगा तो E तो ज़्यादा चांसे E होने का अब बिहार क्या मानती है BPC क्या मानती है हो जाने 60 बिहार सरकार के साथ निश्य में निमलिखित में से कौन सा सामिल नहीं है नहीं है तो इसके अंदर child welfare छोड़के बाकी सब सामिल है 61 बिहार में प्रतिव्यक्ति सुध, राज, घरेलू उत्पाद, इस्थिर कीमत पर देश की तुलना में कम है 2018-19 में यह राष्ट्रिय औसत का 60% था 60% था 62 भारत में एक हाद प्रबंधन का निम्न में से कौन सा एक उद्देश से नहीं है Export of good grains यानि D number होगा अगला है revenue deficit in India implies that यानि राजस भारत में राजस घाटे का थात पर है भारत सरकार को अपने व्यायों के बित पोशन के लिए उधार लेने क्याव शक्ता है जो पूंजीगत परिसंपर्ति का अनरमान नहीं करती है यानि Option B जो होगा वो सही है 64 2019-20 में निम्लिखित में से कौन सा देश भारत का सरवाधिक व्यापाडिक भागीदारी वाला देश बन गया तो USA इसका अंसर होगा 65 कह रहा है कि भारत माला पडियोजना में से भारत का निम्लिखित में से कौन सा इंफ्रास्ट्रक्चर छेतर संबंदित है तो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भारत माला से संबंदित है यह आसान है सर्फ और उसी की तमन्ना जो गाना है वो रामपरसाद बिस्मिल का है उसके बाद हिस्ट्री के सवाल तो काफी एजी थे उसके बाद बंगाल भी भाजन के प्रत्यगात के रोप में कौन सा आंदोलन सुरू हुआ तो स्वदेशी मोव्मेंट सी ऑप्शन होगा शिक्स्टी एट नाइटिन फोर्टी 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 सेक्स में दिल्ली में हुई आई एने के मुगदमे में जो वकील पेस हुए थे या जिनके नितित में हुआ था वो भूला भाई देसाई थे तो ये भी हो गया आसान है मैडम भिखाजी कामा ने भारत के तीरंगे को कहां फाराया था तो इस टूट गार्ड में हुआ था जर्मणी तो ये भी आसान सवाल था 70 इनमें से कौन सी जोड़ी सही है तो इसमें जो सही है वो सीयरदास की जोड़ी सही है 71 पूर्ण स्वराज दिवस कब घोसित किया गया था तो 26 जनबड़ी 1930 को और पहली बार उसको मनाया गया बिहार इस्टिबिस्ट कब हुआ 1912 में बिहार के सापना हुई थी तिन कठिया सिस्टम की बात कर रहे हैं बिहार के तो तिन कठिया सिस्टम में कितने भूमी का भाग अमानत के रूप में रखा जाता था तो तीन बाई 20 यानि 20 कठे में तीन कठे का अमानत के रूप में रखा जाता था बिहार में पहले मुख्यमंत्री कौन थे एक आसांसर सवाल स्रिक्रस्ण सिंग वेर वाज दा फर्स्ट कॉंग्रेस सिसन और कॉंग्रेस का पहला दिवीशन बिहार में कहां हुआ तो इसका है पटना 76 जैप्रकास नरायन को कौन सी उपाधी दी गई थी तो जैप्रकास नरायन को बी लोक नायक के उपाधी दी गई थी आसांसर वाल है 77 गांधी जी ने कहां पढ़ाई की थी तो गांधी जी ने किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी स्यामलदास कॉलेज भाव नगर है 6 महिने के आसपास इन्हों ने पढ़ाई की थी वहाँ पे उसके बाद 1857 के विद्रों में सक्रिये भाग किस ने लिया था तो ये सब उनमें भाग लेने वाले में है इसलिए इसका आंसर जो है E हो जाएगा उसके बाद 79 में जवाहल लाल नहरू ने कहा था कि हमें एक ऐसी कार दी गई जिसमें सब ब्रेक है जिसमें सिर्फ ब्रेक है किन्तु इंजन नहीं है तो इन्होंने ऐसा बाद ऐसी बाद 1935 एक्ट के लिए की थी उसके बाद दांडी यात्रा कितने दिन चली थी तो दांडी यात्रा 24 डे चली थी 81 81 मैत का सवाल है मैत का सवाल पहला option A उसके बाद दूसरा जो सवाल है मतलब मोहन 25 दिन में काम करता है सोहन 20 दिन में करता है दोनों 5 दिन के लिए स्रम करें बाद में मोहन काम छोड़ दे तो इस तरह गर जो सवाल है उसका 11 एड़ी यह तो आप देखके मिला लोगी घड़ी से related जो सवाल है घड़ी दो भर में 12 बज़े चलना सुरू करती है पांच बच के 10 मिट पे घड़ी की सुई घूम जाएगी कितने डिग्री घूमेगी तो इसका आंसर C होगा 155 डिग्री उसके बाद 84 में आते हैं तो 84 में B आप्शन होगा यानि कौन सी प्राकृत संक्या का वर्ग नहीं हो सकता तो 14, 36, 42 85 गीविन नमबर करके दिया गया है इसका आंसर 3 and 2 होगा फिर 86 की बात करें तो 86 में जो होगा वो A होगा यानि 4 होगा उसके बाद सवाल है किसी सहर की जनसंगया इतनी है यह दिवो 5% की दर से बढ़े तो आंसर क्या होगा तो आंसर इसका A हो जाएगा 87 हो गया 88 में बोला गया है सिक्वेंस पूछा गया है इनमें से इस सिक्वेंस में कौन सी मिसिंग नमबर है तो इसका आंसर 180 है उसके बाद यह स्क्वेंस ब्या-इस इसका आंसर B होगा और 90 का जो सवाल है इसका आंसर C होगा तो यह math के सवाल थे अब फिर आगया आते है milk एक poor source है तो यह milk प्रोटीन का भी poor source है और vitamin C का भी वैसे अक्षन है pieces vitamin C लेके चलती है तो हम लोग भी C लेके चलते हैं लेकिन यहां के infusion हो सकता है उसके बाद पुलिस द्वारा नसे में गारी चलाने वालों कि सांस की जांच के लिए जो filter paper होता है वो क्या होता है तो वो filter paper potassium dichromate sulfuric aml होता है यानि यह option द्वारा वो सही है उसके बाद glucose को एथील alcohol में किस enzyme के द्वारा बदला जाता है तो उस enzyme का नायम है जाइमेज सी आंसर होगा इसका lime water ने चूने का पानी दुधिया हो जाता है किस से तो carbon dioxide से CO2 से पेट्रॉल और डीजल के अधूरे जलने से क्या उत्पन होता है तो carbon monoxide carbon monoxide 96 एक घोल में pH 3 से 6 बदलता है तो इसमें H plus की आयन की सांधरता क्या होगा सांधरता जो है उसका जो concentration है वो एक हज्यार गुना कम हो जाएगी 97 रेत और निप्थलीन के मिस्रन को अगर अलग करना हो तो क्या करना होगा तो इसका आंसर होगा sublimation यानि ए उर्ध पातन बीदी से इसको हटाये जाएगा 98 में आंसर होगा आपका बारह और तीन यानि बेंजीन में सिग्मा और पाई बंद की संख्या क्या होती है ये आसान सवाल नहीं है science के सवाल नहीं थोड़ा सब बैलेंस किया है otherwise दिक्कत हो जाती फिर कटा बहुत उपर चला जाता है यूडिया में उपस्तित होने वाले था तो दी होगा CHNO सब है यहाँ पे है जो पोरेश कंड़क्टर यानि उस्मा का सबसे अधिक कुछ आलक इन सब में कौन है सबसे अधिक तो अब इसली आंसर जो होगा लेड होगा लीड होगा सीसा होगा कौन सा विटामिन रक्त में थक्का बनने के लिए प्रभाबी होता है सिंपल सा कुश्चन है के फिमल सेक्स हर्मोन किसे कहते हैं तो एस्ट्रोजिन यह सब आसान सबाल है दो तीन गल ज़्यादा है मुसके लिए अधरवाइस आसान है इस्ट्रोजिन उसके बाद नॉबल प्राइस क्या है पार्किंजन बिमारी के उप्चार के विकास के लिए किसको नॉबल प्रसकार दिया गया तो आर्बिट कालसन यह आँज आंसर होगा इसका थाइराइट ग्रंथी की खड़ाबी किस कमी के कारण होती है तो थाइराइट आयोडीन के कारण होता है तो C आप्शन होगा अगला है करभाहट के लिए जीब का कौन सा भाग समवेदन सील होता है तो करभाहट के लिए जीब का है पीछे का भाग समवेदन सील होता है जिंजर तना है जर नहीं क्योंकि इसमें नोड और इंट नोड होते हैं इसके कारण ये तना है जर नहीं है अगला है निम्र में से सबसे मीठी चीनी कौन सी है सुक्रोज और आपको फ्रुक्टोज भी देखने को मिलेगा तो थोड़ा सा यहां पर बीपियसी किसको मानती है इसको लेके confusion है बीपियसी का अंसर के बाद ही पता चलेगा क्योंकि उनके पास अपना explanation होता है इन में से कौन सच्या फल यानि true fruit नहीं है तो true fruit जो है आलो बुखारा यानि D option नहीं है उसके बाद फलियां अधिक positive होती है क्योंकि उसमें परशूर मातरा में क्या होता है protein होता है B option यह simple सा है long एक मसाला है कहां से मिलता है तो flower bird यानि फूलों की कली से D option होगा मान स्पेसी में दर्द के उप्चार के लिए infrared का प्रयोग किया जाता है 112 सवाल है कि दो समनांतर परतिरोध वाले सरकेट का कुल परतिरोध ऐसे करके सवाल दिया गया है इसका आंसर जो है वो D हो जाएगा उसके बाद अगला अगर अर्द चालक को यानि सेमी कंड़क्टर को गर्म करेंगे तो उसका परतिरोध क्या होगा तो समने आंसर लेंगे तो decrease होगा otherwise यहां पर भी दिक्कत हो सकती है D option पर भी जाए जा सकता है तो वैसे नॉमली जो आंसर होगा वो B होगा फैराडे constant यहां पर भी थोड़ा confusion है फैराडे इस्तिरांत जो होता है वो universal constant होता है universal constant होता है लेकिन यह electrolyte के मातरा पर भी depend करता है तो या तो A होगा या D होगा या E भी लिया जा सकता है तो थोड़ा confusion इस question में भी है वैसे जनरल पूछिएगा तो D answer होगा light year की बात करें परकास वर्स किसकी काई है तो परकास वर्स distance यानि दूड़ी की काई है एक और सवाल है याँ पर 108 में कि कौन सा true fruit नहीं है question पूछा गया है कौन सा सच्चा फल नहीं है यहाँ पर confusion हो गया है थोड़ा यह सच्चा फल में apple भी होगा ठीक है और सच्चा फल नहीं है याँ अपल सच्चा फल में नहीं आता है और दूसरा अपल जिसको आलोग भुखारा कहते हैं यह भी हो सकता है तो यहाँ पर दिक्कत हो गई है option E हो सकता है इसका लेकिन confirm नहीं कहूंगा इसको लेकर भी ठीक है हम लोग और देखते हैं फिर बताते हैं उसके बाद गर्म करने पर हो गया फेराडे constant होता है यह भी हो गया उसके बाद हम लोग आगे शलते हैं light year भी हो गई है distance जो है unit है distance का उसके बाद अगला है अगला है कि जब प्रकास एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो क्या नहीं बदलता है तो जो नहीं बदलता है वो है frequency यानि आपड़िती नहीं बदलती है और चीजे बदल जाती है velocity of electromagnetic wave यानि विदुचुमबकी इतरंग का वेग क्या होता है यह आसान सवाल है पहला option होगा उसके बार पहला आदमी जिसने चांद पे पैर रखा फिल्म में भी कितनी बार आ चुका है नंबर पूछ रहा है neutron का कि इसके plutonium nucleide के अंदर यानि plutonium nucleide के नाबिक में neutron की संख्या कितनी होती है इस सवाल का answer B होगा 148 होगा 120 सबसे ज़्यादा velocity यानि शयन्ता किस में होती है तो इसका answer होगा honey यानि शहद में होती है article 121 किस भारतिये फिल्म अभीनिता को time magazine 2020 के सबसे प्रभाव साली 100 लोगों की सुची में सामल किया गया तो आईसमान खुडाना है वो अगला सवाल है हाली में कितने समुद्र टटों को blue flag certificate दिया गया है तो total 8 है कैने में सब दे दिया गया है यह सारा दिया गया था राम बिलास पास्पान जो है start किये थे जब सबसे पहली political party कौन थी जिससे उन्होंने अपनी political carrier को सुरुवात किया था उसका नाम है संयुक्त सोस्लिस्ट पार्टी 124 भारत के निर्वाचन आयोग ने कब बिहार विधान सभा 2020 के आम चुनाव के लिए प्रेस नोट जाड़ी किया था तो इसका है 23 सेप्टेंबर 2020 21 सितंबर 2020 को वीडियो कॉन्फरेंस द्वारा किस राज में स्वर्गिय रगबंस परसास सिंग पहली बार किस लोग सभा के लिए निर्वाचित हुएं तो इसका आंसर होगा 12 मी लोग सभा के लिए निर्वाचित हुएं Quad D Lateral Security Dialogue नामा के एक अनौपचाडिक युद्ध नीती समू में निमलिखित में से कौन सदस से नहीं है तो Quad की बात की जाड़ी है तो चाइना इसमें सदस से नहीं है और ये भी Counterface के अंदर डिटेल में दे दिया गया था उसके बाद अगला है सितंबर 2020 में वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से ब्रिक्स के सांस्कृतिक मंतरियों की पाच्वी बैठग में किसने भारतिय दिरिष्टी कौन का प्रतिनिधित्व किया था तो इसका आंसर है प्रहलाज सिंग पटे ये थोड़ा समुस्किले है जून 2020 में 36 आसियान सिखर सम्मिलन वर्चुली कहां आयुजित हुआ था तो आंसर होगा वियतनाम में हुआ था Human Capital Index Human Capital Index 2020 में टॉप पर कौन है सिंगापोर सिंपल सा सवाल है Recently USA में Operation MAGA Operation MAGA स्टार्ट किया गया था इसका आंसर हो जाएगा E देखो Operation MAGA मतलब Make Army Great Again ये तो है ही है साथ में ये डोनाल ट्रम्प का Re-Election Campaign भी था तो Make American Great Again की बात की गई थी आर्मी नहीं था अमेरिकन का यूज किया गया था तो ये गलत हो गया और डोनाल ट्रम्प ने अपने Re-Election के Campaign के लिए इसका यूज किया था 131 हो गया 132 की बात करें तो Which Arab State Has Started First Nuclear Power Plant तो यहाँ UAE होगा स्विक्त राज अमिराथ इस्राइल से 37 समझोता करने वाला पहला अरब देश कौन था तो इसका नाम है जॉर्डन 34 में अक्टूबर 2020 से जून 2021 तक के लिए किस देश को International Organization के संचालक मंडल का हेड बनाया गया है तो यह इंडिया है यह इंडिया है Operation My Sahelie यानि मेरी सहली जो है वो रेलबे के द्वारा स्टार्ट किया गया है महिलाओं के सुरक्षा के लिए इसको स्टार्ट किया गया है उसके बाद अगला है Fit India Fit India अभियान जो था उसकी पहली बर्सगाट के अफसर पे Fitness का डोज आदा घंटा रोज जो मंत्र है वो हर्सवर्धन सहाब ने दिया था तो C आंसर हो जाएगा उसके बाद अगला है किस राजी की लगु ब्रिती चित्र ची लूपो को डादा साब फाल के पुरुसकार्ट से सम्मानित किया गया इसका अंसर होगा अरुनाचल प्रदेश उसके बाद इकिसान धन एप किसानों के लिए प्राइबेट सेक्टर की बैंक है उसने स्टार्ट किया है उसका नाम है HDFC बैंक 140 सवाल है कि भारत के किस सहर में अंतराश्टी हवाई अड़े पे सबसे पहले COVID-19 परिक्षन की सुविरा स्टार्ट की गई थी सबसे पहले तो उसका अंसर होगा दिली दिली मिर्म स्टार्ट किया गया था राफेल फाइटर एर क्राफ्ट किस बायुसेना स्टेशंग पे अवचारी क्रूप से भारती बायुसेना में सामिल किया गया कमबाला एर बैस पे उतरा था अब है अगला भारती क्रिकेट कंट्रूल बोर्ड के द्वारा सर्व भारती महिला चैन समीती का अध्यक्ष किसको निप्त किया गया है इनका नाम में नीतू डेविट को यूएस ओपन टेनिस टूर्णमेंट में वोमन सिंगल यूएस ओपन टेनिस टूर्णमेंट को किस ने जीता तो नाओमी ओसाका ने जीता है अगला है अभी 4 अक्टूबर 2020 को आयोजित लंडन मेराथन में पहले अस्थान पे रहने वाले अथलिट कौन थे इनका नामे सूरा किटाटा सूरा किटाटा पहले अस्थान पे थे 146 15 अगस 2020 को MS धोनी के साथ किस भारती किरकेटर ने किरकेट से सन्यास ले लिया तो उसका नाम है सुरेश रहना दोनों ने ले लिया महिंसिंग होनी के लेने के बाद इन्हों ने भी ले लिया National School of Drama का ध्यक्ष पड़ेश रावल को न्यूक्त किया गया है 148 DRDO का हेड कौन बने हैं तो डॉक्टर जी सतीस रेड़ी को DRDO का हेड बनाए गया है 149 किस विसाई के लिए डॉक्टर बुसरा अतीक और डॉक्टर रितेस अगरवाल को शांती, स्वरू, भटनागर पुरसकार के लिए चुना गया है तो इसका है Medical Science यानि चिकिसा विज्ञानसी ऑप्शन और लास्ट है 150 कि नोबल सांती पुरसकार के 2020 के लिए World Food Program विस्वखाद काड़ेकरम को लिया गया है और ये रहा आपका 150 के 150 सवाल दो से तीन सवाल में दो से तीन सवालों में दिक्कत हो सकती है Otherwise Almost answer आपके सारे correct है आप एक बार मिला लिए स्कूर हमारे साथ share करें और फिर हम लोग cut-off की बात करेंगे फिर एक genuine cut-off की बात की जाएगी और इसका भी वीडियो आज ही आ जाएगा